ओके फ्रेंड्स, अगर आपका भी यूट्यूब चैनल है तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है कि भैया आपके यूट्यूब चैनल पे जब कभी भी आपका 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होता है और किसी वजह से आपका जो वॉच टाइम ख़त्म हो जाए, ख़त्म हो जाए का मतलब देखो कई केसेस बनते हैं। एक केस तो ये बनता है कि भैया आपसे बाय मिस्टेक सारी वीडियोस डिलीट हो जाए, या कोई ऐसी वीडियोस की वजह से वॉच टाइम काउंट हुआ है जो कि आपने प्राइवेट किया या अनलिस्ट किया, उसकी वजह से वॉच टाइम आपका चला जाएगा। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आपका वॉच टाइम जाता है। और साथ ही साथ एक सबसे मेन चीज़ होता है कि भैया अगर आपके अकाउंट को किसी ने एक्सेस कर लिया विदाउट आपकी परमिशन के, यानी अगर आपकी परमिशन के बिना किसी ने आपके adsense account को एक्सेस करके सारी वीडियोस डिलीट कर दिया, तब पर भी आपका वॉच टाइम हट जाएगा। और एग्जैक्टली यही हुआ यहाँ पर फंडामेंटल इन्वेस्टर के साथ, जो कि इनका चैनल किसी के पास गया और उसने जो है वहाँ पे सारी वीडियोस को डिलीट मारा, जिसकी वजह से इनको बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ा। अब दोस्तों फाइनली मैंने इस चैनल को कैसे रिकवर किया, कैसे सारा किया, ये तो मैंने ऑलरेडी पहले भी एक वीडियो डाला हुआ था, आई थिंक डाला है या नहीं डाला ये श्योर नहीं हूँ, शायद मैंने बना के रखा बट अपलोड नहीं किया हुआ है। बट दोस्तों इसके बाद जब इनका चैनल चलो अगेन वापस आया, अगर इनका चैनल वापस आया, वापस आने के बाद जब इनका मेन टास्क बचा कि भैया वॉच टाइम कंप्लीट करना, जो कि 4000 सब्सक्राइबर, अगर ऑलमोस्ट बात करें तो 2,40,000 व्यूज़, तो भैया कैसे कंप्लीट हुए, क्या हुआ, ये तो सब कुछ कंप्लीट किया इस चैनल के ऑनर ने। लेकिन उसके बाद उसके बाद सबसे बड़ी प्रॉब्लम आई जब टास्क पूरा हुआ, क्योंकि वो सब्सक्राइबर तो ऑलरेडी थे, बचा क्या आपका वॉच टाइम, वॉच टाइम भी आपका काउंट हुआ। उसके बाद की जो प्रॉब्लम आई कि भैया अप्लाई करें मोनेटाइजेशन के लिए, तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्या केस था कि भैया इनका मोनेटाइजेशन adsense जो था वो किसी सेपरेट आईडी पे था, adsense जो यूट्यूब है वो किसी अलग आईडी के ऊपर था। अब प्रॉब्लम यहाँ पर ख़त्म नहीं हुई, प्रॉब्लम यहाँ पे तब शुरू हुई कि जब इनका adsense एड्रेस वेरिफिकेशन की वजह से फेल्ड था। आप देखिए अगर आपका एड्रेस वेरिफिकेशन की वजह से अगर प्रॉब्लम है तो आपका चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, किसी भी कीमत पर मोनेटाइज नहीं होगा तब तक जब तक आपका एड्रेस वेरिफिकेशन नहीं हो जाता है। अब मैंने इसका सॉल्यूशन कैसे निकाला, पूरा प्रोसेस क्या है, कैसे चैनल मैंने दोबारा मोनेटाइज किया, कैसे इनकी problemsolve हुई, हर एक चीज आपको बताने वाला, पूरा लाइव प्रूफ ऑन लैपटॉप की स्क्रीन के।
ओके, ठीक है फ्रेंड्स, तो आगे हमारा डेस्कटॉप की स्क्रीन के ऊपर दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे कि ये चैनल है फंडामेंटल इन्वेस्टर का। और अगर हम यहाँ पे इनका मोनेटाइजेशन टैब पे अगर यहाँ पे हम जाते हैं, जैसे मैंने ऑलरेडी पहले बता दिया कि वीडियो डिलीट थी बट टास्क कंप्लीट हो गए हैं, उसके बाद फिर कैसे आपका सारा चीज़, क्योंकि तो सब्सक्राइबर तो कंप्लीट रहेगा रहेगा, आपका वॉच टाइम जब दोबारा काउंट होता है तो आपको यहाँ पे इस तरीके से नीचे अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिलता है। दोस्तों इस बात का ध्यान रहे, बिल्कुल फ्रेश तरीके से ही अप्लाई होता है, लेकिन यहाँ पे कुछ चीज़ें बदल जाती है। जैसे आप देखोगे अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आता है channel monetization, first step, second step, third step, ये सारी चीज़ें बिल्कुल एज इट इज़ आएगा, लाइक जैसा कि आपका फर्स्ट टाइम जब आपका सारा टास्क कंप्लीट होता है। तो यहाँ पे पहले टास्क के लिए हम यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके एक्सेप्ट कर लेते हैं और यहाँ पे देखेंगे पहला स्टेप डन। तो सही इस तरीके से यहाँ पे जो हमारा पहला टास्क है, पहला स्टेप है, वो यहाँ पे रिव्यू पार्टनर प्रोग्राम जो टर्म्स हैं वो डन हो जाएगा। तो सर अब यहाँ पे जैसे आप देखेंगे पहला स्टेप तो डन हो गया, लेकिन आपका जो सेकंड स्टेप है वो एरर आ गया। अब आप सोचिए कि ये क्यों आ गया, तो आप देखो यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, एड्रेस वेरिफिकेशन पिन रिक्वायर्ड। दोस्तों जो आपका पहले adsense में अटैच था उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है जिसकी वजह से यानी एड्रेस वेरिफिकेशन नहीं हुआ, जिसकी वजह से ये एरर दे रहा है। तो यहाँ पे मैं एक बार दोबारा adsense पे क्लिक करता हूँ और इस तरीके से, और ये हमारे पास इसको पहले आईडी पासवर्ड लॉगिन करके नंबर देते हैं। यहाँ पे हमारे पास आ जाता है दो option, I have already existing account और no I don't have existing account पे। तो ये इस तरीके, तो मेरे पास अकाउंट है तो उस पर क्लिक करके हम यहाँ पे आते हैं, सेलेक्ट करते हैं अपना adsense account जिस पे हमारा कनेक्ट है। तो इस तरीके से आप देखेंगे adsense की पूरी इन्फॉर्मेशन, सारी डिटेल्स आ चुकी हैं। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद जैसे हम यहाँ पे आते हैं अपने adsense के होम पे, तो यहाँ पे देखिए रीडायरेक्ट करने के लिए बोल रहा है। तो रीडायरेक्ट होगा, देखिए रीडायरेक्ट होगा, लेकिन प्रॉब्लम आपका फिर भी ठीक नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपका एड्रेस वेरिफिकेशन हुआ ही नहीं है। आप देखिए यहाँ पे आपका एड्रेस वेरिफिकेशन कंप्लीट हुआ ही नहीं, फरवरी में वो आपका डन हुआ था, मतलब पिन भेजा गया था। अब आप देखोगे यहाँ पे दोबारा जब रीडायरेक्ट होगा तो फिर से सेम वही इशू रहेगा। तो कहने का मतलब ये है कि आप इसको चाहे मल्टीपल टाइम्स आप इसको ट्राई करेंगे, बाकी एरर आपका यही रहेगा, ये एरर ऐसे सॉल्व नहीं होगा। अब एरर सॉल्व कैसे होगा? फर्स्ट टाइम जब adsense ने आपको पिन भेजा था तो लेटर आया होगा, और वो लेटर अगर आपने संभाल के रखा है तो वो पिन आप क्या करें, देखो मैं दोबारा यहाँ पे वही सेम प्रोसेस फॉलो कर देता हूँ, आप फिर भी देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे तो भैया जो पिन है वो यहाँ पे आया नहीं है, यानी कि लेटर तो आया था लेकिन उनको जब ज़रूरत ही नहीं पड़ी क्योंकि वीडियोस तो सारी डिलीट थी, राइट, सारी वीडियोस तो डिलीट थी। उन्होंने बोला आप तो भैया पहले मोनेटाइजेशन के लिए टास्क कंप्लीट करते हैं तब हम अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो लेकिन लेटर मेरे पास अभी भी पड़ा हुआ है। तो इस तरीके दोस्तों यहाँ पे आप हर मेथड आप अप्लाई कर कर लोगे, सब चीज़ आप देख लोगे, लेकिन इसका सॉल्यूशन ऐसे नहीं होगा। सॉल्यूशन क्या होगा, जब तक आपका एड्रेस वेरिफिकेशन सक्सेस नहीं होगा तब तक आप इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे मैंने इसको रीसेंड कर दिया है, अभी इक्कीस जून को किया था, लेकिन अभी यहाँ पे मैं इसको वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। पिन मेरे पास है, पिन का कोड यहाँ डाल देता हूँ जो छः डिजिट का होता है। ये कोड डालने के बाद जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एरर है इशू, तो सबमिट करता हूँ। यहाँ पे मैं सबमिट करके देखिए यहाँ पे your billing address has been verified, तो यहाँ पे वेरीफाइड हो गया। अब ये कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इशू यही था कि भैया जो आपका एड्रेस वेरिफिकेशन है सबसे पहले उसको आप वेरीफाई कर लो, क्योंकि अगर उसको देखो यहाँ पे एरर गायब हो गया ना, रेड वाला जो गायब हो गया एरर, अब आपका इजीली जो है कनेक्ट हो जाएगा। तो अब हम फिर से जाते हैं अपने डैशबोर्ड पे, अब यहाँ से फिर हम स्टार्ट करते हैं इस चीज़ को। तो ओके, ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से यहाँ पे आप देखोगे भैया मैं दोबारा इसको सेम प्रोसेस फॉलो कर रहा हूँ। यहाँ पे हमारी आईडी आएगी तो यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल देता हूँ एक बार दोबारा, और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे मेरे पास फिर से मैं वही सेलेक्ट करूँगा कि yes I have existing account. ये क्लिक करने के बाद आपको वो मेल आईडी सेलेक्ट करनी है जिस पर आपका adsense account है। इसके बाद सेम देखिए वही प्रोसेस मैं फिर से फॉलो कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे इस बार क्या लगता है बदलाव होगा या नहीं होगा। दोस्तों फिर से रीडायरेक्ट वाला ऑप्शन आ चुका है, यानी ये तीसरी या चौथी बार है, बट इस बार हम वेरीफाइड कर चुके हैं। सो डेफिनेटली इस बार जो है हमारा एक स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम आते हैं, रीडायरेक्ट जैसे ही होता है यहाँ पे डैशबोर्ड पे हमें क्या मिलता है, यहाँ पे डन। जी हाँ, जो एरर है सेकंड स्टेप वो डन हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो सही इस तरह देखिए आपके हंड्रेड परसेंट डन हो गया और आपका थर्ड स्टेप जो है इन प्रोग्रेस आ चुका है। तो फ्रेंड्स ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस है। अगर इनकेस बाई मिस्टेक कोई आपका वीडियो डिलीट मार दे या कभी आपसे गलती से डिलीट हो जाए या कोई भी ऐसा इशू हो जाए जिसकी वजह से आपका सारा मोनेटाइजेशन का जो टास्क है, यानी कि सब्सक्राइबर तो रहेगा लेकिन आपका जो आपका वॉच टाइम अगर सारे गायब हो जाए तो फिर से अगेन आप कैसे मोनेटाइज करोगे। तो दोस्तों ये एक पूरा कंप्लीट प्रोसेस है। आई होप आप सब कुछ समझ चुके हैं। फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Instagram की आईडी है, आप वहाँ पे मुझे डायरेक्ट फॉलो करो, डीएम करो, इंस्टेंट रिप्लाई करूँगा। कोशिश करूँगा कि आपकी मैं हर तरीके की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं कर सकूँ। तो बस फ्रेंड मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।